नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online study uk में। Online study uk में आज हम बात करेंगे प्रमुख सामाजिक संस्कार और परंपराएं और प्रथाएं, ठीक है, रीति रिवाज। Uttarakhand में कौन कौन सी सामाजिक संस्कार हैं, कौन कौन सी परंपराएं हैं, कौन कौन सी प्रथाएं हैं, ठीक है। तो इस मामले में सामाजिक संस्कार परंपराएं में देवभूमि काफ़ी ऊंची रीति रिवाज हैं, यहाँ पे काफ़ी प्रथाएं हैं। तो हम बताते चलेंगे आज सारी प्रथाएं और संस्कार क्या क्या हैं यहाँ पे, ठीक है, और परंपराएं क्या क्या थी यहाँ पे पुरानी भी जो आज ख़त्म भी हो चुकी हैं, लुप्त हो चुकी हैं, तो उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। Uttarakhand की फ्री तैयारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Online study uk को, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को और सपोर्ट करें। तो आइए बात करते हैं Uttarakhand में प्रमुख सामाजिक संस्कार एवं परंपराएं और प्रथाओं के बारे में, ठीक है, इनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आता है ढांटी, ठीक है, ढांटी यानी कि एक ढांटी विवाह होता है पुराने समय में होने वाला संस्कारहीन, ठीक है। संस्कारहीन मतलब कि किसी की पत्नी हम ले आए और उसे दाम चुकता करके आगे, तो वो क्या हो गया, संस्कारहीन विवाह हो गया। और विवाह, इस विवाह को क्या कहेंगे हम, ढांटी विवाह कहेंगे, ठीक है, ढांटी विवाह कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट जो है पैना, ठीक है, पैना, पैना की बात करेंगे तो कुमाऊं के ग्रामीण अंचलों में पारिवारिक आयोजनों पर जब बकरा काटा जाता है, ठीक है, बकरा काटा जाता है और उसके टुकड़े क्या करते हैं, उसके छोटे-छोटे टुकड़े मतलब कुछ पीस क्या है, टुकड़े बिरादरी में बांटे जाते हैं, तो उसे पैना कहते हैं, ठीक है, पैना कहते हैं हम, पैनदन बोलते हैं, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट जो है सिरनी। सिरनी क्या है, सिरनी यानी कि गुड़, गुड़ की डली होती है, ठीक है, विभिन्न खुशी के अवसरों में बांटी जाती है सिरनी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है जजमानी, खलोटी, खलोती या खलीक, ठीक है, क्या है, कृषक कार्य करने वाले लोगों द्वारा पुरोहितों एवं कृषि कार्य के में सहयोग करने वाले लोगों को नई उपज में से क्या देता है, हिस्सा दिया जाता है, ठीक है, कुछ हिस्सा दिया जाता है अपने सहयोगियों और पुरोहितों को, ठीक है। और पुरोहित वर्ग को दिया जाने वाला अनाज को कहते हैं निसरो, ठीक है, निसरो कहते हैं। तथा कृषि सहयोगियों को दिया जाने वाला अनाज क्या कहलाता है, खलो कहा जाता है, खलो या खल या खल कहते हैं, ठीक है, खलो या खल कहा जाता है इसको। और इस प्रथा को जजमानी या खलोटी का प्रथा कहा जाता है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। इसके बाद नेक्स्ट जो है टाल। टाल की बात करें तो टाल क्या होता है, अंतर्वर्गीय या अंतरजातीय जो विवाह के बाद संबंधित पुरुष वर्ग के आधार पर टाल शब्द जोड़ दिया जाता है, ठीक है, और जैसे खसटाल, बमनटाल इत्यादि कर दी जाती है उसका, ठीक है। न्योता प्रथा हो गया। न्योता प्रथा की बात करें, विवाह होने वा, विवाह वाले घर में आमंत्रित लोगों द्वारा नकद राशि दी जाती है, घी अन्न आदि के रूप में भेंट स्वरूप दिए जाने वाले को न्योता कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है बांट प्रथा, ठीक है, बांट प्रथा की बात करें तो जौनसार बाबर में पारंपरिक सहयोग के रूप में विवाह के संदर्भ में अन्न आदि अन्य इत्यादि के लिए मात्र निकटस्थ लोगों द्वारा एक रुपया प्रति वस्तु के लिए बांट दिया जाता है। यह विवाह के इसी अवसर के रूप में स्वयं वसूल लिया जाता है, ठीक है, वसूल हो जाता है ये। और नेक्स्ट जो है संटवारा एवं पैंचा प्रथा, ठीक है, संटवारा एवं पैंचा प्रथा क्या है? यह पारंपरिक विनिमय प्रणाली है, ठीक है, बाजार की विनिमय प्रणाली है का क्षेत्रीय स्वरूप है, अपना क्षेत्रीय मतलब लोकल का स्वरूप है ये। और यहाँ न केवल वस्तुओं का अपितु लोगों का भी विनिमय होता है। पैंचा मतलब आज हमने ले लिया फिर कल उसे लौटा देंगे, ठीक है। और कुमाऊं में इसे गौरसाट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है कुमाऊं में? गौरसाट कहा जाता है। हालांकि अब यह समाप्त प्राय है और इस प्रथा को थारू जनजाति में अट्टा सट्टा या आठ साठ भी कहा जाता था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है पड़ियाल प्रथा। पड़ियाल प्रथा क्या है? पड़ियाल प्रथा की बात करें तो गांव में आपसी सहयोग हेतु श्रमदान की प्रथा को संपूर्ण मतलब संपूर्ण जो अमानी बोलते हैं तो संपूर्ण उत्तराखंड में अब भी प्रचलित है ये। किसी का लेंटर डालना है या किसी का काम करना है, खेत में काम करना है, तो आज एक के यहाँ कर दिया सारे मिलजुल के, और फिर इससे क्या होती है, एक यूनिटी दर्शाती है गांव में, ठीक है, यूनिटी पड़ियाल में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है पोणाल, पोणाल प्रथा जो है आतिथ्य सत्कार का विशिष्ट उदाहरण के रूप में मानी जाती है यह प्रथा। और पुराण मरोज के अवसर पर, ठीक है, मरोज एक त्यौहार होता है, इसके विशिष्टतम रूप में देखने को मिलता है, ठीक है। ज्वाड़ प्रथा, ज्वाड़ प्रथा क्या है? ज्वाड़ प्रथा यह जौनपुर में, जौनपुर क्षेत्र में महिलाओं द्वारा संपत्ति का अधिकार से संबंधित प्रथा है ज्वाड़ प्रथा, ठीक है। छूट प्रथा, छूट प्रथा की बात करें तो जौनपुर क्षेत्र में विवाह विच्छेद करने के लिए लड़की स्वतंत्र होती है, उन्हें यह अधिकार इसे प्रथा के तहत मिलता है। किस प्रथा के तहत? छूट प्रथा के तहत। इसके बाद नेक्स्ट जो है सल्टवाड़ा प्रथा। सल्टवाड़ा प्रथा होगी जौनपुर में लड़का पैदा होने पर उसके मामा के घर ले जाने की जो प्रथा है पहली बार, तो वो है सल्टवाड़ा प्रथा, ठीक है। दूसरा है बहुपति प्रथा, ठीक है। बहुपति प्रथा जैसा कि बहुपति प्रथा शब्द से ही, ठीक है, यह जौनसार, जौनसार और जौनसार क्षेत्र जो जौनसार, जौनसार और जौनपुर जो प्राचीन प्रथा है यह वर्तमान में समाप्ति के स्तर पर है, ठीक है। इसमें एक मतलब महिला अनेक दो पति से बहुपति मतलब दो तीन पति रख सकती थी, ऐसा था, ठीक है, जो कि अब समाप्त हो चुका है, ये पहले की बात है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है मात प्रथा। मात प्रथा यानी कि जौनपुर क्षेत्र में बधवा मजदूरी के तौर पर प्रचलित, प्रचलित प्रथा थी। इसे, इसे पीढ़ी दर पीढ़ी कर्जदार बनी रहती थी, ठीक है। इसको कर्ज दे दिया, उसका लड़का भी बधवा मजदूर, उसका तीसरा लड़का भी एक को कर्ज दे दिया, तो डूबते चले गए वो गरीबी में, ठीक है। तो इसे मात प्रथा कहा जाता था, ठीक है।
बुढ़ियात प्रथा, बुढ़ियात बुढ़ियात प्रथा क्या है? बुढ़ियात प्रथा जौनपुर क्षेत्र की जो निम्न वर्ग से संबंधित प्रथा थी, उस इसमें रात भर जागरण या जागड़ा लगाया जाता था, ठीक है, जागड़ा, रात भर जागरण या जागड़ा लगाया जाता था और यही बुढ़ियात प्रथा थी, ठीक है। इसके बाद चौहते प्रथा, चौहते प्रथा की बात करें तो जौनपुर क्षेत्र में खुशी अथवा शोक में जो बाजगी द्वारा विशेष प्रकार का संगीत बजाया जाता था, जो बाजगिरी होते हैं उनके द्वारा विशेष प्रकार का जो संगीत बजाया जाता था उसे क्या कहते हैं? चौहते प्रथा, ठीक है, चौहते प्रथा। नेक्स्ट जो है नमती प्रथा, नमती प्रथा की बात करें तो नमती प्रथा टिहरी के जौनपुर एवं रवाई क्षेत्र में प्रचलित इस प्रथा के अनुसार गांव में मध्य में बाजगी द्वारा सुबह शाम पाँच बजे से दस बजे जागने एवं सोने संबंधी सूचना देता था नमती प्रथा के अंतर्गत, ठीक है। ओडाल प्रथा, ओडाल प्रथा हो गया लड़कों को भगाकर विवाह करने की जौनपुरी प्रथा को क्या कहा जाता था? ओडाल प्रथा कहा जाता था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है परी प्रथा, परी प्रथा की बात करें तो परी प्रथा या जौनसार क्षेत्र की प्रचलित सामाजिक प्रथा है, प्रथा जिसमें निम्न वर्गीय व्यक्ति को परी अर्थात सूचना लाने ले जाने वाले की जिम्मेदारी दी जाती थी। एक व्यक्ति या एक परिवार को क्या पर, क्या दिया जाता था? सूचना लाने ले जाने की प्रथा प्रचलित थी, तो इसे क्या कहते हैं? परी प्रथा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है ब्यूरा प्रथा की बात करें तो ब्यूरा प्रथा जौनसार रवई क्षेत्र में प्रचलित। इस प्रथा के प्रत्येक जो प्रत्येक परिवार के मुखिया के सम्मुख दिन के कार्यों का विवरण दिया जाता था, ब्यौरा ब्यौरा दिया जाता था पूरे परिवार के मुखिया को अपना ब्यौरा पूरा, आज की ये होगा ये होगा ये होगा, पूरे दिन भर के कामों का ब्यौरा दिया जाता था एक मुखिया के सामने, ठीक है, ब्यौरा प्रथा हो गया। इसके बाद हो गया पिठियों पिठाई यानी कि गंधाक्षत, पिठिया या पिठाई या गंधाक्षत या टीका लगाना, ठीक है। तो उत्तराखंडी समाज में प्रचलित समाज में प्रचलित यह प्रथा जिससे आमंत्रित अतिथियों को विदाई के समय टीके के साथ कोई वस्तु, दक्षिणा मतलब दक्षिणा वगैरह, नगद राशि अथवा गंधाक्षत दिया जाता है, ठीक है। ये आज भी प्रचलित है, हर जगह ये भी हर पहाड़ में सभी जगह प्रचलित है, ठीक है। कल्यो भिटौली, ठीक है, कल कल्यो भिटौली क्या है? चैत के महीने में विवाहित बहनों को कल्यो भिटौली देना, भिटौली देना भी उत्तराखंड की सांस्कृतिक परंपराओं का महत्वपूर्ण हिस्सा है, ठीक है, भिटौली देना। तो इसे कुशौल भी कहा जाता है, कुशौल, ठीक है, कुशौल कहा जाता है। और जौनसार क्षेत्र में इसी प्रकार की प्रथा को समौड़ कहा जाता है। जौनसार में को भिटौली को क्या कहा जाता है? समौड़ बोला जाता है। तो इसमें क्या होता है कि अपनी बहन को भिटौली देते हैं, हर कोई भाई अपना भिटौली देता है चैत के महीने में, ठीक है, विवाहित बहनों को। इसके बाद नेक्स्ट जो है आंतड़ा बेड़ना, ठीक है, आंतड़ा बेड़ना सौ का वर्ग में यह प्रथा प्रचलित है और इसके अनुसार दो परगनों में आपसी मतभेद हो जाने पर आंतड़ा बेड़ने की रस्म है। भाई दो परगने हैं, दो गांव हैं, तो दो वो हैं, तो उनमें क्या है, अगर दिक्कत होगी बीच में, अगर कोई टेंशन हो जाती है तो उनमें आपसी मतभेद को भुलाकर आंतला बेड़ने की रस्म होती है, ठीक है। आंतला बेड़ने का अभिप्राय एक दूसरे के आप आते आपस में लपेट देना, मतलब बातों को करके, ठीक है। इसके बाद बढ़ानी या बुढ़ानी, बुढ़ानी क्या प्रथा है? पूर्वी सौका वर्ग में प्रचलित होती थी। इसे सभाकोनु, भरान या बिंदी नाम से भी जाना जाता था। यह ज्येष्ठ पुत्र का 20 वर्ष की आयु में लगभग आयोजित होता था और इससे सामाजिक मान्यता प्राप्त होती थी, ठीक है। इसके बाद लूण या लोटा, ठीक है, लूण या लोटा प्रथा क्या है? न्याय प्रणाली से जुड़ी प्रथा है। इससे ये इसमें क्या होता था, वादी प्रतिवादी दोनों ही देव मंदिर में खुमरी, ठीक है, खुमरी एक पंचायत है, खुमरी सामने, खुमरी के सामने भरा लोटा मंग मंगवाकर इसमें नमक डाला जाता था, ठीक है। माना जाता था कि दोषी नमक के पानी में घुलने के समान ही नष्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है फड़वासा, फड़वासा क्या है? फड़वासा प्रथा, इस इसको इसे भौदेवी न्याय के नाम से भी जोड़ा जाता है। तो इससे इसके तहत क्या होता था, वादी प्रतिवादी दोनों एक दूसरे के एक एक दिया जलाकर निश्चित दूरी से एक दूसरे से दिए में तीन या पांच बार फूंक मारने को कहा जाता था। फूंक मारने, जब फूंक मार दी तो जिसका अगर दिया जलने वाला दोषी माना जाता था, ठीक है, दिया बुझा दिया तो, और जिसका जलने जलाने वाला दोषी माना जाता था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है खोरिया प्रथा। खोरिया प्रथा क्या है? खोरिया प्रथा थारू जनजाति में प्रचलित इस प्रथा को प्रथा के अनुसार विवाह में जब बारात वधू को लेकर घर पहुंचती है तो वर पक्ष क्या करता है, महिलाएं और वर के घर की झोपड़ी के ऊपर चढ़कर असामान्य शब्दों का प्रयोग कर घास फूस उखेलते उखेलने लगते हैं, ठीक है, इसे खोरिया प्रथा कहा जाता है। सरौल या डोली विवाह हो गया। सरौल या डोली विवाह, इसमें वर के बिना वर पक्ष के कुछ लोग कन्या मूल देकर कन्या को डोली में बिठाकर वर के घर ले आते हैं और इसे सरौल विवाह भी कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण है सरौल विवाह, डोली विवाह, ठीक है, काफ़ी परीक्षाओं में काफ़ी पूछा जाता है। दास प्रथा, दास प्रथा प्राचीन काल से ही इसमें क्या है, प्राचीन काल में थी दा, दास प्रथा प्रचलित थी। चंद्रकाल में खाईकर, सिरतान, कैनी इसके प्रमुख उदाहरण हैं, ठीक है। इसमें अत, इसके अतिरिक्त छोड़ा, क्रीतदास व कुली बेगार इसका प्रमुख उदाहरण है अंग्रेजों के टाइम में। और यही नहीं, हरिद्वार में क्या था, गोरखा काल में दास मंडी लगाई जाती थी, ठीक है, इसका उल्लेख कई जगहों पर मिलता है। और 1836 में इस प्रथा को Kumaon commissioner colonel George Gowan ने समाप्त किया था दास प्रथा को, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण लाइन है, Kumaon commissioner colonel George Gowan ने 1836 में दास प्रथा का अंत किया था, ठीक है। इसके बाद सती प्रथा की बात आती है। सती प्रथा तो गढ़वाल नरेश जयकीर्त शाह ने सत्रह सौ छियासी के स्वर्गवास हो जाने पर रानियों द्वारा सती होने और पिथौरागढ़ में जंदा किराल नामक भू अधिकारी की मृत्यु की झूठी खबर पर उनकी पत्नी द्वारा सती हो जाने का वर्णन मिलता है। कई इतिहासकारों ने इसका वर्णन किया है। तो गढ़वाल के सलाण में, गढ़वाल के सलाण में चंद शासक देवीचंद की पत्नियों के सती होने जैसे कई विवरण उत्तराखंड में प्राप्त होते हैं। तो इसे अठारह सौ उनतीस में, अठारह सौ उनतीस में क्या करा, कमिश्नर ट्रेल द्वारा सती प्रथा का अंत किया गया। उत्तराखंड में कमिश्नर ट्रेल द्वारा अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत किया गया। ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये भी। देवी देवदासी प्रथा, देवदासी प्रथा क्या है? मंदिरों को समर्पित देवकन्याओं के रूप में दक्षिण भारत की भांति मध्यकाल में क्या होता था, लंबे समय तक यहाँ की देवदासी प्रथा चलने चलने का विवरण प्राप्त होता है। कुमाऊं में यह प्रथा बाज बहादुर चंद द्वारा इसे आरंभ किया गया था। किसने देवदासी प्रथा का आरंभ किसने किया था कुमाऊं में? तो चंद राजा बाज बहादुर चंद ने देवदासी प्रथा का आरंभ किया था। ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये भी। इसके बाद फांटी प्रथा हो गया। फांटी प्रथा धार्मिक एवं सामाजिक अपराध करने वाले व्यक्ति का हुक्का पानी बंद कर दिया जाता था, सामाजिक बहिष्कार कर दिया जाता था। ठीक है, इसे हुक्का पानी बंद करना या फांटी कहा जाता था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट जो है चंद्रेणी प्रथा। चंद्रेणी प्रथा क्या थी? चंद्रेणी किसी जाति सूची व्यक्ति को पुनः संस्कारित करने, निम्न वर्ण की स्त्री से ब्याह करने के कारण भ्रष्ट व्यक्ति को जातीय सम्मान दिलाने की पुनः प्रथा को चंद्रेणी या चंद्रायणी प्रथा कहा जाता था। ठीक है, ये सब प्रथाएं हैं पहले की, जो काफ़ी चीज़ें गलत भी थी, काफ़ी चीज़ें सही भी थी, तो ये चीज़ है। तो हम हमने आपको बताया कि पहले क्या क्या संस्कारित वो चली जाती है, जो जिसमें से काफ़ी चीज़ें आजकल अंत हो चुका है जिन चीज़ों का। ठीक है, कुछ चीज़ें अच्छी गई, कुछ चीज़ें बुरी गई। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा Online study uk को। धन्यवाद। उत्तराखंड की फ्री तैयारी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें Online study uk को। Thank you. जय हिंद, जय Uttarakhand.